Hello friends, welcome to my channel Maths with Akanksha Mathur.
Exercise 4.2 question number 1. Find the roots of the following quadratic equation by factorization. हमें इस इन quadratic equations का फैक्टराइजेशन करके रूट्स फाइंड आउट करने हैं। सबसे पहले बात करते हैं x square minus three x minus ten equal to zero की। इसमें क्या होता है, जब हम ब्रेक करते हैं, ब्रेक किस तरह से करते हैं, जो मिडिल टर्म है इसको हमें ब्रेक करना होता है, स्प्लिट करना होता है। तो इसके लिए सबसे पहले क्या चीज़ आप देखनी है कि जो एक्स स्क्वायर के साथ जो कोफिशिएंट है और जो कांस्टेंट है इनका आपस में मल्टीप्लाई करना पड़ता है। तो आपका आंसर क्या आया, टेन। अब इस टेन को आपको इस तरह से स्प्लिट करना है, ये प्लस या माइनस करने पे माइनस थ्री आए और मल्टीप्लाई करने पे टेन आए। जैसे five into two, five into two क्या है, टेन हो गया। और जब हम करेंगे minus five plus three, minus five plus two, sorry minus five plus two करेंगे तो क्या आंसर आएगा हमारा, माइनस थ्री। इस तरह से हमें बीच का जो मिडिल टर्म होता है इसको स्प्लिट करना होता है, then उसमें से हम कॉमन फैक्टर फाइंड आउट करके quadratic equations के रूट्स फाइंड आउट करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। First, x x square minus three x minus ten equal to zero. तो हमें बीच वाली टर्म को इस तरह से ब्रेक करना है कि उसका आपस में मल्टीप्लाई करने पे क्या आए, टेन, और प्लस और माइनस करने पे क्या है, माइनस थ्री। देखिए हमने ये ब्रेक किया, minus five x plus two x, five two से कितना हो जाएगा, टेन, और माइनस फाइव प्लस टू कितना हो गया, माइनस थ्री। इस तरह से हमें ब्रेक करना रहता है, जिससे इसमें से हमने क्या कॉमन निकल रहा है, एक्स, एक्स कॉमन निकाल लिया। इन दोनों में से हमें क्या कॉमन निकल रहा है, टू। आपको ये चीज़ हमेशा ध्यान रखनी है कि ये जो ब्रैकेट में जब आप ये नंबर्स निकालने के बाद ये और ये सेम होना चाहिए। ऐसा नहीं हो कि ये एक्स माइनस फाइव है, ये एक्स प्लस फाइव है, तो यानी आपका क्वेश्चन गलत होने वाला है। आपको ये दोनों चीज़ें सेम होनी चाहिए, इसलिए ध्यान रखना है इन बातों का आपको। अब x minus five, x minus five दोनों में है, कॉमन ले लिया, ब्रैकेट में लास्ट में क्या बचा, एक्स प्लस टू।
अब x minus five equal to zero, x plus two equal to zero, दो अलग हमने कर लिए रूट। X इक्वल टू, ये हमें सॉल्व करना आता है, x equal to minus five था, इधर गया तो प्लस फाइव हो गया, ट्रांसपोज हुआ। इसी तरह x plus two, plus two था, ट्रांसपोज हुआ, माइनस टू हो गया। इट मीन्स इस इक्वेशंस के, इस इक्वेशंस के x square minus three x minus ten के दो रूट्स कौन कौन से हैं, x equal to five and x equal to minus two. Roots कौन कौन से हो गए हमारे, five and minus two. Second question करते हैं इसी का, two x square plus x minus six equal to zero. अभी मैंने ये बोला सबसे पहले आपको क्या करना है, एक्स स्क्वायर के साथ जो कोफिशिएंट है उसका मल्टीप्लाई कांस्टेंट से करना है। कितना हुआ, ट्वेल्व। अब इस तरह का आपको नंबर ब्रेक करना है कि मल्टीप्लाई करें तो ट्वेल्व आ जाए और प्लस या माइनस करें तो क्या आ जाए, प्लस एक्स। तो देखते हैं कैसे ब्रेक किया। आप देखेंगे फोर थ्री ज़ा, फोर थ्री ज़ा क्या हो जाता है, ट्वेल्व, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और प्लस फोर और माइनस थ्री करेंगे तो क्या बचेगा, plus x. Two x square plus four x minus three x minus six. इस नंबर को हमको इस तरह से स्प्लिट करना रहता है कि इनका आपस में मल्टीप्लाई जो हो वो आंसर आए और प्लस और माइनस करने पे क्या आएगा, प्लस एक्स। अब यहाँ plus four x minus three x कितना हो गया, प्लस एक्स। अब इनमें से जो जो चीजें कॉमन निकल रही है वो आप कॉमन निकाल लीजिए। इन दोनों में से हमारा क्या निकल रहा है, टू एक्स, तो अंदर क्या बचा, एक्स प्लस टू। इधर हमने माइनस थ्री कॉमन लिया। देखिए यहाँ चीज ध्यान रखना, अगर मैं सिर्फ प्लस थ्री कॉमन लेती हूँ तो अंदर साइन कुछ और आता, इसलिए मैंने क्या कॉमन लिया है, माइनस थ्री। माइनस थ्री जब हम कॉमन लेते हैं तो अंदर क्या बचा, एक्स प्लस टू। आपको एक बार चेक कर लेना है रिवर्स ऑर्डर में भी कि आप जो कर रहे हैं वो सही है या नहीं है। अब इसका मैं मल्टीप्लाई करती हूँ, माइनस थ्री एक्स ये आ गया, minus three into plus two कितना हो गया, माइनस सिक्स। तो आप इस तरह से भी चेक कर सकते हैं कि आपका प्लस माइनस सही है या नहीं है। पता चला आपने कुछ और ही लिया और सारे आंसर्स आपके गलत हो गए। ठीक है, अब इन दोनों में क्या कॉमन है, x plus two. X plus two common ले लिया तो क्या बचा, टू एक्स माइनस थ्री। अब x plus two equal to zero और two x minus three equal to zero. जैसे हम ट्रांसपोज करके सॉल्व करते हैं तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, प्लस टू है, माइनस टू हो जाएगा। इधर हम करेंगे तो माइनस थ्री है, माइनस थ्री को ट्रांसपोज करोगे तो प्लस थ्री और टू डिवाइडेड में था, यहाँ पे देखिए आप ऐसे कर सकते हैं, two x equal to plus three, then x equal to three upon two. तो हमारे दो रूट्स कौन कौन से हो गए, x के minus two and three by two.
Question number three, root two x square plus seven x plus five root two equal to zero. सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया कि एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है रूट टू मल्टीप्लाई जो कांस्टेंट है उसका आपस में मल्टीप्लाई कीजिए। तो देखिए रूट टू रूट टू कितना हो गया टू, देन फाइव टू ज़ा रूट टू और रूट टू का मल्टीप्लाई किया तो क्या आंसर आया टू, और आपका मल्टीप्लाई फाइव यानी कितना हो गया टेन। अब ये टेन मल्टीप्लाई करने पे टेन आना चाहिए और प्लस और माइनस करने पे क्या आना चाहिए सेवन एक्स। तो आप खुद सोचिए टू फाइव ज़ा टेन भी हो सकता है, फाइव टू ज़ा टेन भी हो सकता है। तो हमने ले लिया टू फाइव ज़ा ten, two x plus five x seven x और two x two into five ten. अब इसमें से देखिए क्या कॉमन आएगा रूट टू एक्स। टू को आप ऐसे लिख सकते हो ना root two into root two, root two into root two equal to क्या हो जाता है टू हो जाता है। तो इसी तरह से मैंने यहाँ पे कॉमन लिया है। देखिए टू एक्स को कैसे लिख दिया root two into root two. अब दोनों में से क्या कॉमन निकल रहा है रूट टू एक्स। इसी तरह इन दोनों नंबर्स में क्या कॉमन आ रहा है फाइव, वो हमने कॉमन ले लिया। अब ये देखिए दोनों में सेम होना चाहिए, x plus root two x plus root two same है। अब इन दोनों कॉमन चीज को हमने बाहर निकाला, अंदर क्या बचा हमारे पास root two x plus five equal to zero. अब क्या हो जाएगा x plus root two equal to zero, root two x plus five equal to zero. तो प्लस टू ट्रांसपोज होगा, क्या हो जाएगा माइनस रूट टू। इसी तरह से यहाँ पर भी सेम प्लस फाइव ट्रांसपोज हुआ माइनस फाइव हो जाएगा और रूट टू कहाँ आ जाएगा नीचे आ जाएगा। तो हमें कौन से दो रूट्स मिल गए इस इक्वेशन से minus root two minus five upon root two. Fourth one करते हैं। यहाँ पे देखिए ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड तो नहीं है लेकिन फिर भी आपको समझना पड़ेगा। एक्स स्क्वायर के साथ कोफिशिएंट क्या है टू और one upon eight. Two into one upon eight मैंने किया तो कितना आंसर आया मेरा वन बाय फोर। दोनों का मल्टीप्लाई करने पे वन बाय फोर आना चाहिए और दोनों का प्लस या माइनस करने पे क्या आना चाहिए माइनस एक्स। ठीक है, तब आप देखिए वन बाय फोर, अगर मैं ऐसा करती हूँ one by two into one by two तो कितना हो गया वन बाय फोर। और इसी तरह से मैं minus one by two x और minus one by two x करती हूँ तो क्या हो जाएगा, दोनों का अगर आप प्लस करोगे तो क्या बचेगा हमारे पास माइनस टू अपॉन टू यानी माइनस एक्स, जो कि हमें इक्वेशंस में चाहिए।
ठीक है, तो ये चीज थोड़ा सा वो है, आपको सोचना पड़ेगा, लॉजिक लगाना पड़ेगा। आप ये देखिए, two x square minus one by two x minus one by two x plus one by eight equal to zero. अब इनमें क्या कॉमन निकल रहा है उस हिसाब से हमें बाहर निकालना है। ये देखिए, इसमें से हमने क्या कॉमन निकाला, एक्स कॉमन निकाला, क्या बचा, two x minus one by two बचा। अब इस क्वेश्चन में ध्यान देना है आपको, इस पार्ट में मैंने क्या निकाला है, वन बाई फोर पार्ट निकाला है। तो यहाँ टू एक्स कैसे हो गया आप सोचेंगे, आप इसका मल्टीप्लाई करके देखिए, one by four multiply two कीजिए, टू से फोर कट जाएगा, क्या आ जाएगा, minus one by two x. और इसका मल्टीप्लाई इससे करके देखिए क्या आएगा, प्लस वन बाई एट। ऐसे क्वेश्चंस बहुत कम होते हैं, रेयरली में इस तरह से क्वेश्चंस आते हैं, बट आपको पता होना चाहिए कि इनके लिए भी हमें अपनी ट्रिक लगानी पड़ेगी। ये दोनों कॉमन थे, बाहर आ गया, अंदर क्या बचा, x minus one by four. अब two x minus one by two equal to zero और x minus one by four equal to zeros. इसको सॉल्व किया हमने, माइनस वन बाई टू था, प्लस बाई वन बाई टू हो गया। Then x की वैल्यू हमारी कितनी आई, वन बाई फोर। इधर x equal to one by four गया, तो इधर भी हमारी x की वैल्यू क्या आई, वन बाई फोर। यानी दोनों ही वैल्यू हमारी कितनी आई है, one by four. Fifth question इसी का, फर्स्ट क्वेश्चन का, hundred x square minus twenty x plus one. Hundred multiply one किया तो कितना आंसर आया, हंड्रेड। अब इस तरह से आपको करना है या प्लस माइनस करके ट्वेंटी आना चाहिए। तो टेन इंटू टेन हंड्रेड होता है और माइनस टेन माइनस टेन कितना होता है, minus twenty. Hundred x square minus ten x minus ten x plus one, दोनों में जो कॉमन है उस हिसाब से निकाल लेंगे। इन दोनों में क्या कॉमन दिख रहा है, टेन एक्स कॉमन दिख रहा है हमें, अंदर क्या बचा, टेन एक्स माइनस वन। इधर से कुछ भी कॉमन नहीं दिख रहा है तो माइनस वन कॉमन आएगा, क्योंकि यहाँ का साइन देखिए माइनस है और यहाँ प्लस आ रहा है, तो हमने माइनस वन कॉमन ले लिया, तो क्या आ गया, टेन एक्स माइनस वन। ये चीज ध्यान रखना, ये और ये दोनों सेम होना चाहिए, ठीक है। अब टेन एक्स माइनस एक्स मैंने कॉमन ले लिया, क्या बचा, ten x minus one equal to zero. अब इसको सॉल्व कर लेंगे हम, ten x minus one equal to zero, ten x minus one equal to zero. इसकी ट्रांसपोज किया माइनस वन को, then x equal to हमारे क्या रूट आ गया, one by ten, x equal to one by ten. तो दो रूट्स हमें कौन कौन से मिल गए, one by ten and one by ten. Thank you.
Thank you for watching my channel Maths with Akanksha Mathur.